दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों एक और बड़ी खुशखबरी आपके लिए, जल्द ही 1000 पदों पर विज्ञप्ति जारी हो, जारी होने वाली है। आपके लिए सात सौ इक्यावन पदों पर जो भर्ती आई है कनिष्ठ सहायक की, वो आपने फॉर्म भरा हुआ है और आठ सौ चौवन पदों पर जो भी बी डी ओ, बी पी डी ओ, सहायक समाज कल्याण अधिकारी पर अभी फॉर्म उसके भर रहे हैं। अगर आपने नहीं भरा तो अभी तक आप भर लीजिए उन्हें, और भी आपने फॉर्म भरे होंगे बंदरोगा का और भी जो पिछले पेपर होने। और इसके अलावा आपके लिए नई भर्ती बंदी रक्षक, काफ़ी लंबे समय से इंतजार चल रहा था 2016 से, इसकी भी नहीं आई थी बंदी रक्षक, उस टाइम लास्ट टाइम भर्ती हुई थी 400 कितने पदों पर, इस बार 200 से ज़्यादा पदों पर शायद इतने पद हैं। और बंदी रक्षक, इसके अलावा आपके लिए जो अगली भर्ती है वो है सचिवालय रक्षक। सचिवालय रक्षक, इसका भी पेपर जैसे फॉरेस्ट गार्ड का हुआ था या उत्तराखंड पुलिस का बंदी रक्षक का, तो इसी लेवल का ये एग्जाम होगा। और आपके लिए सहायक लेखाकार की भर्ती, इसकी ये सारी आपकी विज्ञप्तियाँ दोस्तों इसी माह जारी हो जाएंगी अगले हफ्ते या फिर पंद्रह तारीख के बाद, तब भी ये सारी विज्ञप्तियाँ आपके सामने आ जाएंगी। तो आप लोगों ने अभी तक अपनी तैयारी स्टार्ट नहीं की तो आप अपनी तैयारी आप स्टार्ट कर लीजिए। और दोस्तों कई लोगों का है कि जब कोरोना आया तो आयु सीमा में उनको छूट नहीं मिली है, आयु सीमा हमारी तो ये चलेगी, तो बहुत लोगों का ये दिक्कत थी बहुत लोगों के साथ, तो आयु सीमा बढ़ने का इंतज़ार कर रहा है आयोग। तो दोस्तों आपके लिए जो भी आपके अभी फॉर्म जो नई विज्ञप्ति आने वाली हैं या जैसे अभी आएंगी, जैसे ये बंदी रक्षक, सचिवालय, सहायक लेखाकार और भी उत्तराखंड पुलिस और पटवारी भी शायद आने वाली है बहुत जल्दी, तो पटवारी का भी चल रहा है कि भर्ती आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगी। तो आयु सीमा में दोस्तों सभी में छूट मिलने की पूरी उम्मीद है। और उत्तराखंड पुलिस का जो सबसे ज़्यादा युवा इंतजार कर रहा है उत्तराखंड का, तो उत्तराखंड पुलिस में भी आयु सीमा में ज़रूर आपको छूट मिलने वाली है। तो आप लोग तैयारी स्टार्ट नहीं की तो, तो कर दीजिए। आप लोग कहेंगे कि इस में बंदी रक्षक का जिक्र है, सहायक लेखाकार का जिक्र है और सचिवालय सुरक्षा की जो भर्ती आने वाली उसका जिक्र है, पर उत्तराखंड पुलिस का इसमें कोई जिक्र नहीं है। <coughs> आखिर उत्तराखंड पुलिस की भर्ती क्यों नहीं आ रही, आपके मन में सवाल होगा। तो दोस्तों अब अशोक कुमार जी हमारे जो हैं डीजीपी वो बन चुके हैं और बहुत जल्दी उम्मीद है कि इस माह के अंत या फिर अगले महीने तक आपको ज़रूर देखने को मिली जाएगी उत्तराखंड पुलिस की विज्ञप्ति भी। तो सभी भर्ती आ रही हैं और उत्तराखंड पुलिस की भर्ती भी ज़रूर आएगी। तो दोस्तों ये पाँच लाख से ज़्यादा बेरोजगारों ने कराया पंजीकरण। तो ये क्या है मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में पंजीकृत बेरोजगारों की संख्या पाँच लाख के पार पहुँच गई है। ये दोस्तों पिछले एक दो साल दो साल की बात है, पर आयोग की किसी भी परीक्षा में शामिल होने के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है। आप कोई भी देते हैं, जैसे प्रवक्ता का भरें या कुछ भी आप भरें, फॉर्म भरें कोई जैसे अभी चल रहे हैं, तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन जरूरी है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने दो साल से वन टाइम रजिस्ट्रेशन की व्यवस्था लागू की है। इसके तहत अभ्यर्थियों को आयोग की वेबसाइट पर अपना विवरण एक बार भरना अनिवार्य है। आयोग की सभी परीक्षाओं में शामिल आयोग की सभी परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। आप सभी जो भी नई विज्ञप्ति आती है सभी भर सकते हैं, ऐसा नहीं है। फॉर्म भरने में होने वाली चूक के चलते बार बार निरस्त हो रहे आवेदनों की संख्या को घटाने के लिए आयोग ने यह व्यवस्था लागू की है। गत नवंबर अंत तक आयोग में पंजीकृत बेरोजगारों की संख्या पाँच दशमलव सोलह लाख के पार पहुँच गई है। आयोग का कहना है कि इसमें ऐसे युवा भी हो सकते हैं जो पहले ही किसी सरकारी नौकरी में सेवारत हो, उन्हें दूसरी नौकरी के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन किया हो। तो इतनी पहुँच गई है, पिछले दो साल का आंकड़ा आयोग ने दिया है। आयु सीमा बढ़ने का इंतजार कर रहा है आयोग। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सचिव संतोष बड़ौनी ने गुरुवार को बताया कि अब आने वाले दिनों में स्नातक स्तर, सहायक लेखाकार, बंदी रक्षक और सचिवालय सुरक्षा में करीब एक हज़ार पदों पर आवेदन प्रक्रिया शुरू की जानी है। कोरोना के कारण उम्र सीमा पूरी कर चुके बेरोजगारों को इसके तहत मौका देने के लिए सरकार के आदेश का इंतजाम, इंतजार किया जा रहा है। इधर एलटी भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन प्रक्रिया शुक्रवार को समाप्त हो गई है। जरूरत पड़ी तो इसमें भी उम्र सीमा पूरी कर चुके बेरोजगारों को मौका दिया जाएगा, ये आयोग की तरफ से कहना है। और जो लोग उत्तराखंड पुलिस में सोच रहे हैं कि आयु नहीं बढ़ेगी, तो आपके लिए भी खुशखबरी है कि उत्तराखंड पुलिस में भी जिनकी आयु चलेगी है उनको भी ज़रूर मौका मिलेगा उत्तराखंड पुलिस की भर्ती में। तो दोस्तों इसलिए निराश ना हो, तो आप लोगों को ज़रूर मौका मिलेगा उत्तराखंड पुलिस की भर्ती इस बार देने का। तो ये थी आज की जानकारी, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. और नए पद आने वाले हैं और पुराने फॉर्म आपने भर लिए हैं तो उनकी तैयारी करते रहिए। अब आपको उत्तराखंड में वही पढ़ना है कि आप उत्तराखंड की एक बार जैसे परीक्षा वाली आप ख़त्म कर लेते हैं तो आपका कोई भी एग्जाम हो उत्तराखंड जो भी ग्रुप सी के या uksssc के जो भी एग्जाम है, तो आपके लिए वही परीक्षा वाली पूरी है, क्योंकि आपको हर बार नहीं पढ़ना, एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। और भी जो आपके पास बुकें हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों।